अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। तो रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट की जानिब। जैसा कि इंग्लैंड में इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए जो पटिशन को जारी किया गया था तो उस पे एक लाख सिग्नेचर्स मुकम्मल हो जाने के बाद अब जून के महीने में इस पे बहस होगी। और मज़ीद इसके अलावा अब एक और अहम अपडेट ये आई है कि जब इस अमनेस्टी से मुतल्लिक पार्लियामेंट में बातचीत और वोटिंग होगी तो अगर वहाँ पे मौजूद जो इंग्लैंड के मुख्तलिफ़ इलाकों के एम पीज़ हैं तो वो अगर इमिग्रेंट के हक़ में इस अमनेस्टी से मुतल्लिक वोटिंग इमिग्रेंट के हक़ में डालें तो फिर ये अमनेस्टी ज़रूर मिलकर रहेगी illegalimmigrants को। तो अब इसके लिए आप लोगों को ये काम ख़ास तौर पर लाजमी करना पड़ेगा कि आपने अपने इलाके के एमपी को दरख्वास्त भेजनी है कि वो आपके लिए पार्लियामेंट में अपनी आवाज़ को बुलंद करे। और जब आप लोग अपनी ये दरख्वास्त भेज देंगे तो फिर आपको इसका जवाब ज़रूर दिया जाएगा कि हम आपके साथ हैं और हम ऐसा करेंगे। तो ये काम अब आप लोगों ने ज़रूर करना है ताकि ये अमनेस्टी illegalimmigrants को ज़रूर मिल सके। इस फॉर्म को पुर करने के लिए आपने इंग्लैंड गवर्नमेंट की वेबसाइट J C W I dot O R G dot U K जाके आप लोग इस फॉर्म को पुर करके एम पी को भेज दें, उन तक आपकी दरख्वास्त पहुंच जाए। और मज़ीद इसके अलावा इंग्लैंड में जो अभी सूरत हाल चल रही है, जैसा कि जो सबसे बड़ा मसला कमी का है, जो कि मुख्तलिफ़ शोबों में जो लोग काम करते हैं, जैसा कि ट्रक ड्राइवर और गोश्त के काम में काफ़ी ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है। तो अब इस कमी को पूरा करने के लिए आज नहीं तो कल इंग्लैंड को illegalimmigrants के लिए अमनेस्टी को ज़रूर खोलना पड़ेगा और इनको लीगल करके इनसे टैक्स वसूली की जाएगी। तो Inshallah आने वाला महीना यानी कि जून में पार्लियामेंट में इस पर बहस होगी और illegalimmigrants को ज़रूर लीगल किया जाएगा। थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।